आपने देखा होगा कि डॉक्टर ajay alok जी का जो ट्वीट था, ट्वीट पे उन्होंने लिखा है कि वो किन कारणों से उन्होंने इस्तीफा दिया है। तो इसमें बहुत कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं, बहुत क्लियरिटी के साथ उन्होंने कहा कि मैं पार्टी को अपना बेस्ट नहीं दे पा रहा था बीइंग अ स्पोक्सपर्सन, तो वो रीज़न उन्होंने स्पष्ट कर दिया है।
अपराध की बात करें तो बिहार में जो है अपराध की रिव्यू को देखा जाए तो 20 से 30% का इजाफा हुआ। कल रात भी मुजफ्फरपुर में 2 आरजेडी विधायक को शादी समारोह से लौटने में गोली मार दिया गया, तो क्या कारण है?
देखिए, एक चीज़ तो जान लीजिए कि बिहार में हम लोग कहते हैं हमेशा कि बिहार में रूल ऑफ लॉ है, रूल ऑफ लॉ है तो है। रूल ऑफ लॉ कहने का मतलब ये है कि अगर घटनाएं घटित हुई, क्योंकि हम अपराध शून्य समाज की बात नहीं कहीं नहीं जा सकती, कोई भी समाज, कोई भी देश, कोई भी राष्ट्र ये नहीं कह सकता कि मैं अपराध शून्य समाज बना दूंगा। लेकिन जो घटनाएं घटित होती है निश्चित रूप से वो चिंतनीय होता है और उस पर हम लोग सभी लोग उस पर अफसोस भी जाहिर करते हैं। कानून के राज कहने का जो हम कहते हैं, तो जो भी घटनाएं घटित होती है आप उसमें देखेंगे कि हमारी सरकार और हमारा पुलिस और प्रशासन बहुत ही मुस्तैदी से उन सारी चीज़ों को
लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद तो मैडम अपराध जो है बिहार में चरम सीमा पे, क्या कारण होगा?
आप नहीं, जो भी घटनाएं घटित हुई हैं, जो इन्वेस्टिगेशन हुए हैं प्राइमा फेसी और इनिशियल स्टेज की जिसको इन्वेस्टिगेशन कहते हैं, आप मोस्ट ऑफ देम में देखेंगे सब में आपसी रंजिश की घटनाएं घटित हुई हैं।
प्रशासन कितनी मुस्तैदी से?
आप ये नहीं कह सकते हैं कि वो घटनाएं जो है वो आपसी रंजिश के बाहर की चीज़ है। कहीं पे लैंड डिस्प्यूट है, कहीं पे पर्सनल इंटरेस्ट क्लास किया है, इसकी वजह से घटनाएं घटित हुई है। तो ये भी देखना होगा कि हमारा समाज जो है ना सेल्फ शेल्टर्ड या सेल्फ इंटरेस्ट शेल्टर्ड समाज बनते चला जा रहा है और घटनाएं जो घटित हो रही मोस्ट ऑफ देम मैं कह रही हूँ आपको कि वो घटनाएं सेल्फ इंटरेस्ट की पूर्ति नहीं होने के कारण हुई है। और फिर भी हमारी सरकार और हमारी पुलिस और प्रशासन मुस्तैदी से उन केसेस को, उन मामले को इन्वेस्टिगेट करने में कहीं भी लैचेज नहीं, और जो दोषी हैं दोषी को सख्ती से कार्रवाई करके उनको बिहाइंड the bar किया जा रहा है। कानून अपना काम कर रहा है इस मुल्क में, सॉरी इस राज्य में, और हमारी सरकार जो है या शासन प्रशासन कहीं भी एक इंटरफेरेंस अपराधियों को बचाने के लिए नहीं होती है। इसको तो हम लोग सरेआम चुनौती देते हैं कि एक भी अगर ऐसा मामला दे दें जहां पे ये लगे कि सत्ता या सरकार अपराधियों के लिए कहीं से भी सपोर्टिव रही है, सवाल ही नहीं होता, प्रश्न ही नहीं होता है। हम अपराधियों के प्रति के खिलाफ, हम अपराध के खिलाफ बहुत सख्त हैं और सख्त से सख्त कार्रवाई करने में विश्वास रखते हैं।
आज जो JDU जिला महानगर की सदस्यता को लेकर बैठक है, तो क्या कुछ मुद्दे हैं आज का?
जी नहीं, देखिए, हमारा जो संगठन को लेकर के आपने देखा कि पिछले दिनों में माननीय मुख्यमंत्री जी वो सक्रिय सदस्य बने और भी दीगर जो हमारे स्टेट के प्रेसिडेंट है वो सक्रिय सदस्य बने। उसी की कड़ी में अब हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, पंचायत, क्योंकि हमारी प्रारंभिक इकाई जो है हमारी पार्टी के वो वार्ड लेवल पे है, माइक्रो लेवल पे हमारा संगठन अब जा रहा है। तो उसी के सदस्यता विस्तार को लेकर के आज बहुत ही एग्जॉस्टिव बैठक पटना जिला की है, जिसमें सभी पदाधिकारीगण, सभी कार्यकर्तागण आए हुए हैं और इसमें सारी रणनीति तय होनी है कि किस तरह से हमें अपने सदस्यता अभियान को आगे माइक्रो लेवल पे, बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे ले जाना है अपनी पार्टी को।
News One 11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।